हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे love u army channel पर। जैसा कि आज आप थंबनेल में देख चुके हैं कि आज हम बात करने वाले हैं दिल्ली पुलिस में निकली हुई ड्राइवर की भर्ती के लिए ऑनलाइन प्रोसेस पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, आप वीडियो के अंत तक बने रहें। सबसे पहले हमें अपने गूगल क्रोम पर S S C dot in पर लॉगिन करना है। अगर आपके पास आईडी पहले से बनी हुई है तो लॉगिन वाले यूज़र पर क्लिक कर कर पासवर्ड भरकर लॉगिन कर ले, अगर नहीं है तो न्यू यूज़र और रजिस्ट्रेशन वाले पर क्लिक करेंगे। इसमें अपनी बेसिक डिटेल भरनी है। सबसे पहले पूछा गया है do you have a Aadhaar card, मतलब आपके पास आधार कार्ड है तो यस पर क्लिक कर कर अपना आधार नंबर भरकर और आधार वेरीफाई कर देंगे। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है, अगर आप किसी वजह से नहीं देना चाहते हैं तो नो वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नो वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, टाइप ऑफ आईडी चूज़ करनी है, इसमें आप जो भी चूज़ करना चाहें उसको कर सकते हैं। उसके बाद आपकी आईडी का नंबर आपको भर देना है। अगर आपके पास आधार है, कार्ड है तो अपने आधार नंबर भरकर उसको वेरीफाई कर कर भर देंगे। उसके बाद आपका नाम पूछा गया है, जो भी आपका नाम है वो आप भर देना। उसके बाद आपका वेरीफाई नेम करना है, जो भी आपका नाम है उसको वेरीफाई कर देंगे। उसके बाद आपके पिताजी का नाम, आप अगर आपने नाम चेंज किया है तो यस कर देना, अगर नहीं किया है तो नो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर कर इसको छोड़ देना। उसके बाद आपके पिताजी का नाम भरना है, पिता का नाम के बाद उस फादर के नाम को वेरीफाई करना है। उसके बाद मदर के नाम भरना है, मदर के नेम को वेरीफाई कर लेंगे। उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ पूछी गई है, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उस डेट ऑफ बर्थ को हम भर देंगे। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ को वेरीफाई कर लेंगे। उसके बाद आपको पूछा गया है कि टेंथ मार जो आपकी मैट्रिक है वो टेंथ की एजुकेशन की डिटेल पूछी गई है। उसमें सबसे पहले आपका बोर्ड, एजुकेशन बोर्ड, जो भी आपका बोर्ड है वो आप बोर्ड भर देंगे। उसके बाद अपने बोर्ड को वेरीफाई कर लेंगे, जिस भी आपने बोर्ड से किया उस बोर्ड की वेरीफाई कर लेंगे। उसके बाद आपका रोल नंबर पूछा गया है, जो भी आपका रोल नंबर है वो रोल नंबर भर देंगे, उस रोल नंबर को वेरीफाई कर लेंगे। उसके बाद आपने टेंथ कब पास की थी, कौन सी ईयर में की थी, उस ईयर को भर देंगे, उस ईयर को वेरीफाई कर लेंगे। आपके पास जेंडर पूछा गया है, जेंडर में मेल है तो मेल कर देना, अगर फीमेल है फीमेल कर देना और वेरीफाई कर लेना। उसके बाद आपको हाईएस्ट क्वालिफिकेशन पूछी गई है, अगर आप प्लस टू की हुई हाईएस्ट तो प्लस टू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना, अगर आप ग्रेजुएशन कर रखी है तो ग्रेजुएशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे।
उसके बाद आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर भरना है और मोबाइल नंबर को वेरीफाई करना है। उसके बाद आपकी मेल आईडी भरनी है, मेल आईडी को वेरीफाई करना है। दोस्तों याद रहे इन पर हमारा ओटीपी जाएगा, तो अपने जो सही नंबर है और मे वेल मेल आईडी है वो ही दें। उसके बाद अपना स्टेट चॉइस करना है, जो भी आपका स्टेट है उसको स्टेट को चॉइस कर कर सेव वाले खट पर क्लिक कर कर इसको सेव कर देंगे। उसके बाद आपको ओल्ड पासवर्ड भरना है, जो भी आपके मेल आईडी पर पासवर्ड गया है उस पासवर्ड को भर लेंगे। उसके बाद न्यू पासवर्ड बनाना है। न्यू पासवर्ड बनाने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि सबसे पहले तो ये कम से कम आठ अक्षरों का होना चाहिए, उसमें एक कैपिटल अक्षर होना चाहिए, एक नंबर होना चाहिए, एक स्पेसिफाइक नंबर होना चाहिए। जैसा कि आपका नाम कुछ भी है, जैसे आपका नाम राकेश है तो राकेश एट the rate एक दो दिन कर लेना। इसी प्रकार कन्फर्म पर क्लिक कर कर सबमिट पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद हमारे पासवर्ड चेंज सक्सेसफुली हो जाएगा। इसके क्लोज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर कर इसको क्लोज कर लेंगे। जैसे ये कर लेते हैं उसके बाद हमारे नेक्स्ट डिटेल पूछता है। अगर बेसिक डिटेल हमारी कंप्लीट हो चुकी है, रजिस्ट्रेशन नंबर हमारे आ चुके हैं, उसके बाद हमारे पास कैटेगरी पूछी गई है। जिस भी आप कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी को अच्छे से भर लेंगे। जिसके पास जो भी जर्नल में है जर्नल कर लेना, ई डब्ल्यू एस है तो आपके पास ई डब्ल्यू एस पर क्लिक कर लेना, ओ बी सी से है तो ओ बी सी से, एस टी सी से एस टी सी, एस सी से है तो एस सी सी वाले ऑप्शन को चूज़ कर लेना। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को एक लाइक कर देना। फिर उसके बाद वेरीफाई कैंडिडेट है, उसके बाद वेरीफाई कैटेगरी को क्लिक कर लेंगे। उसके बाद हमारे पास नेशनलिटी पूछी गई, जो भी आपकी नेशनलिटी है वो उस नेशनलिटी को भर देंगे। उसके बाद आइडेंटिफाई मार्क पूछा गया है, जैसे कि आपके शरीर पर कोई काला तिल हुआ, किसी कट का निशान हुआ है तो आप वो दे देना। अगर आप किसी सिचुएशन में नहीं है, अगर नहीं देना चाहते नो मार्क्स भी कर सकते हैं। उसके बाद आपके पीई की वो डिटेल पूछी गई है, अगर आपके पास है तो यस कर कर आप इसको भर सकते हैं, अगर नहीं है तो नो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको एड्रेस पूछा गया है, जो भी आपका एड्रेस है वो एड्रेस फिलिप कर देंगे। उसके बाद आपका स्टेट पूछा गया है, जिस स्टेट से आप आते हैं उस स्टेट को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, जो भी डिस्ट्रिक्ट है उस डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आपका पिन कोड, जो भी आपका पिन कोड है वो पिन कोड भर देंगे। अगर आपके एड्रेस परमानेंट एड्रेस और वर्तमान एड्रेस सेम है तो दोनों को यस कर देंगे, अगर नहीं है तो नो कर कर आप मैनुअली इनको भर सकते हैं और सेव वाले क्लिक पर क्लिक कर कर इसको सेव कर देंगे।
इसके बाद हमारे पास डिक्लेरेशन का फॉर्म ऑप्शन आता है। इस पर आई, इसमें पहले फ़ोटो और सिग्नेचर भी ले लेते हैं, लेकिन कई बार दिल्ली पुलिस वाले में इसको एडिट करने में काफ़ी दिक्कत आ रही थी, तो इस वजह से इसको मॉडिफाई कर दिया गया है। इस फ़ोटो और साइन की आवश्यकता नहीं होती, या आप भर्ती फॉर्म लगा सकते हो। इस पर फाइनल सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर कर इसको सबमिट कर देंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर जो ओटीपी आएगा वो ओटीपी भर देंगे। उसके बाद आपको अपने जो कैप्चर दिया हुआ है उस कैप्चर को फिलिप कर लेंगे और सबमिट वाले पर क्लिक कर कर इसको सबमिट कर देंगे। जैसे ही हम सबमिट करेंगे हमारे से ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। इसमें नोटिफिकेशन, लेटेस्ट नोटिफिकेशन है, अप्लाई हिस्ट्री है, मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन है और रिजल्ट और मार्क्स है। तो आप इसको मोटी मॉडिफाई करना चाहते हो तो मॉडिफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करके मॉडिफाई भी कर सकते हो। चलो हम फॉर्म पर आते हैं और लेटेस्ट नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। सबसे ऊपर ही आ जाएगी constable driver male in Delhi police. तो इस पर अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर कर अप्लाई करेंगे। हमारी बेसिक डिटेल्स ऑटोमेटिक्स आ जाएगी। उसके बाद आप दिल्ली कैंडिडेट हैं तो यस या नो कर कर नो कर देंगे। अगर आप दिल्ली पुलिस के लिए कुछ किया है तो यस कर लेंगे, नहीं नो कर लेंगे। जिसके लिए आप हैं यस कर लेना है तो नो कर दें। उसके बाद आपको सेंटर चॉइस करने हैं, जिस जिस सेंटर में आप जा सकते हो उसमें कर लेना। इसके पास ई ई एस एम है तो यस कर देना, अगर है तो इसकी डिटेल पूछिए, डिटेल भर देना, अगर नहीं है तो नो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको अगर एज में छूट मिलती है, किस चीज़ के लिए छूट मिलती है वो ऑप्शन आ जाएंगे, उसमें यस करते हो तो भर देना, अगर नहीं है तो नो कर देना। उसके बाद आपके पास एनसीसी है तो यस कर देना, अगर नहीं है तो नो कर देना। अगर यस करोगे तो आपको एनसीसी की टाइप पूछी जाएगी। उसके बाद आप के हाईएस्ट क्वालिफिकेशन पूछी गई है। उसके बाद जिससे आप करना चाहते हैं आप ट्वेल्थ से कर सकते हैं, इसको ट्वेल्थ वाले स्टैंडर्ड पर क्लिक कर कर पास है तो पास। इसके बाद ईयर, स्टेट बोर्ड, और इसमें अगर आप सीबीएसई से हैं तो इसमें याद रखें दिल्ली भरे, दिल्ली वाले ऑप्शन में ही सीबीएसई आएगा। अगर स्टेट बोर्ड से किया है तो जो भी स्टेट उसको स्टेट बोर्ड पर कर अपने रोल नंबर भर दे, परसेंटेज जितनी आई है उस परसेंटेज को फिलिप कर देंगे। उसके बाद आपके पास लाइसेंस के बारे में पूछा जाएगा, जो भी आपका लाइसेंस यस कर कर आप लाइसेंस नंबर भरने हैं, किसने इशू किया है उसके बारे में भरना है और कब इशू किया गया है डेट भरनी है।
जैसे ही हम ये फिलिप कर लेते हैं उसके बाद हमें फ़ोटो सेलेक्ट करनी है। फ़ोटो 18 अप्रैल 2022 से पहले की नहीं होनी चाहिए, बाद की होनी चाहिए। उसमें डेट मेंशन करना चाहते हो तो कर सकते हो, ना करना चाहो कोई ज़रूरी भी नहीं है। उसके बाद आपको ये सैंपल दिए हुए हैं, जो ऊपर वाली फ़ोटो है ऐसी फ़ोटो होनी चाहिए। अगर नीचे दिए गई फ़ोटो में से अगर फ़ोटो है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट भी हो सकता है। अच्छे से अपनी फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेंगे। फ़ोटो के साइज़ को ध्यान रखना है। और इसी प्रकार सिग्नेचर, अगर आपके अठारह अप्रैल से पहले है तो यस कर देना, नहीं है तो नो कर देना। एग्री वाले के क्लिक कर कर कैप्चर को भरकर सबमिट कर देंगे। पूरे फॉर्म की जांच कर लेंगे अच्छे से, अगर कुछ गड़बड़ दिखती है तो एडिट कर लेंगे, नहीं तो सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर कर ओके कर देंगे। अगर आप प्रिंट निकालना चाहते हो तो प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके प्रिंट निकाल लेंगे। इसके बाद हमें पेमेंट करनी है, यस कर देंगे। यस के बाद ऑनलाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर कर सबमिट कर देंगे। जैसे ही हम इसे सबमिट करेंगे, इसको रिफ्रेश नहीं करना है, थोड़ा सा टाइम लगेगा और ये ओपन हो जाएगा। जैसे ही ये ओपन होता है हमारे पास पेमेंट के काफ़ी ऑप्शन आ जाते हैं। इसमें नेट बैंकिंग है, डेबिट क्रेडिट कार्ड है, यूपीआई है। दोस्तों जहाँ तक रहे इसको नेट बैंकिंग से करें, उसके बाद अपने क्रेडिट कार्ड है तो क्रेडिट कार्ड से कर लें। यूपीआई से थोड़ा रिस्की काम होता है, अगर आप यूपीआई से करना चाहते हो तो यूपीआई से भी कर लेंगे। फिर आप पेमेंट वाले डिक्लेरेशन पर क्लिक कर कर अपने कार्ड वगैरह के जो भी डिटेल है उस डिटेल को भरकर पे कर दें, आपकी पे हो जाएगी और फॉर्म भी सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आप पेमेंट का स्टेटस चेक कर सकते हो। अगर कुछ दिक्कत आ रही है पेमेंट में, डबल वेरीफाई वाले पेमेंट पर क्लिक कर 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 सकते हो। उसके बाद अपना प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर प्रिंट निकाल सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।